हेलो फ्रेंड, मैं मोनिका। आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही यम्मी यम्मी से हेल्दी वेजिटेबल रोल। ये खाने में जितने ज़्यादा टेस्टी है ना फ्रेंड, उतना ही ज़्यादा इसे बनाना आसान है। और इसे मैंने आज कैसे बनाया मैं आपको बताती हूँ। तो आप देखिए ये कितने यम्मी लग रहे हैं, ये बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएंगे। तो क्यों ना आज बनाया जाए ये टेस्टी टेस्टी वेजिटेबल रोल। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वेजिटेबल रोल बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा गूँथ के तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पे तीन सौ ग्राम मैदा ली है, उसमें मैं डालूंगी एक चम्मच नमक। आप मैदे की जगह आटा भी ले सकते हैं, बस मैदा से थोड़े रोल ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, इसीलिए मैं मैदा में बनाऊंगी। दो बड़े चम्मच रिफाइंड तेल। आप रोल जब भी बनाएं तो मैदा में या आटे में रिफाइंड तेल ज़रूर डालें, इससे रोल बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं। दो बड़े चम्मच रिफाइंड तेल डालने के बाद एक बार हम इन्हें हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका डो लगा के तैयार करेंगे। जिस तरह से आप रोटी के लिए आटा गूंथते हैं वैसे ही यहाँ पे आटा गूंथना है, ना ही ज़्यादा सख्त ना ही ज़्यादा सॉफ्ट। तो हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए आटा गूंथ के तैयार कर लेंगे रोल के लिए। तो देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पे रोल के लिए आटा एकदम अच्छे से गूंथ दिया है। अब इसके ऊपर मैं आधी छोटी चम्मच के करीब तेल, रिफाइंड तेल से चिकना करके हम इसे रेस्ट के लिए रखेंगे। तो एक बार हम इसे अच्छे से इस तरह से मैश कर देते हैं और इसे हम ढक के, ये देखिए मैं आपको आटा पहले दिखा देती हूँ। इस तरह से हमने आटा यहाँ पे गूँथा है, सॉफ्ट, ना ही ज़्यादा टाइट ना ही एकदम से सॉफ्ट, रोटी जैसा आटा गूँथ के तैयार करेंगे। और इसे हम ढक के रखेंगे दस से पंद्रह मिनट। तब तक हम स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले आज हम जो frankie रोल बना रहे हैं उसके लिए मैं बनाऊंगी frankie masala. तो एक बाउल लीजिए, उसमें मैं डालूंगी एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच अमचूर पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा मसाला पाउडर जो कि हमने पीस लिया है जीरा को सेक के, एक चम्मच गरम मसाला। आप देख सकते हैं सभी चीज़ों का माप हम एक ही चम्मच से कर रहे हैं। अब यहाँ पे मैं डालूंगी दो चम्मच चाट मसाला, हम डालेंगे एक चम्मच नमक। तो सारे मसाले को हम अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। और ये frankie मसाले से जो वेजिटेबल रोल आप जब बनाएंगे ना तो बहुत ज़्यादा उसका यम्मी टेस्ट आएगा। तो आप इस तरह से frankie masala बना लें और वेजिटेबल रोल या पनीर रोल जब भी आप कोई बनाए तो ये वाला मसाला ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो frankie masala बनके तैयार है। अब हम स्टफिंग के लिए गैस पे एक बड़ी कढ़ाई रख देंगे।
उसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच रिफाइंड तेल। मैंने यहाँ पे कुछ वेजिटेबल ली है, एक अदरक का टुकड़ा जिसे बारीक चॉप कर लिया, दो तीन हरी मिर्ची, दो प्याज जिसे इस तरह से लंबा लंबा चॉप किया है, गाजर एक जिसे हमने इस तरह से लंबा लंबा चॉप कर लिया है, दो शिमला मिर्ची छोटी साइज़ की उसे भी मैंने इस तरह से लंबे आकार में काटा है। तो और मैंने यहाँ पे ली है आधी पत्ता गोभी जिसे मैंने अच्छे से बारीक बारीक चॉप कर लिया है। तो सारी सब्जियों को आपको इस तरह से काटनी है लंबी लंबी, जो कि वेजिटेबल रोल में बहुत अच्छी लगेगी। और यहाँ पे हम सबसे पहले डाल देंगे अदरक जो कि हमने बारीक बारीक टुकड़ों में काट ली थी उसे, हरी मिर्ची, तीखा आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हैं, और इसे हम एक बार चला देंगे। अब हम इसमें वेजिटेबल डालेंगे जो हमने प्याज, शिमला, गाजर काट के रखी थी उसे। पत्ता गोभी को हम थोड़ी देर बाद में डालेंगे क्योंकि पत्ता गोभी बहुत जल्दी सिक जाती है। तो वेजिटेबल रोल के लिए हमें सब्जियों को एकदम से ज़्यादा नहीं पकाना है, हम नॉर्मल सब्जियां यहाँ पे पकाएंगे। सभी सब्जियों को मैंने इस तरह से चम्मच से चला दिया है, आप देख सकते हैं। अब इन्हें हम ढक के लगभग दो मिनट तक पकने देंगे। दो मिनट हो गए फ्रेंड और सब्जियां यहाँ पे हमारी हल्की हल्की सॉफ्ट हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे जो frankie masala हमने बनाया है उसे। इस स्टेज पे आप यहाँ पे frankie masala डाल देंगे, आपको ऊपर से कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, नमक वगैरह। तो जितनी सब्जी उस हिसाब से आप डालें। तो मैं यहाँ पे लगभग चार चम्मच के करीब frankie masala डाल दूँगी। और सारा मसाला डालने के बाद हम सब्जियों को एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप सब्जियों में मसाला अपनी पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच सोया सॉस, दो चम्मच रेड वाला चिली सॉस हमने यहाँ पे लिया है। सॉस डालने के बाद हम वेजिटेबल को एक बार हल्के हल्के मिक्स कर देंगे। सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब हमें लास्ट में डालनी है पत्ता गोभी, क्योंकि पत्ता गोभी बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है, इसलिए आप पत्ता गोभी को थोड़ी लास्ट में ही डालें। अब इसे पत्ता गोभी डालने के बाद भी हम सारे मसाले को सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि सारे मसाले वेजिटेबल में अच्छे से लिपट जाए और उनका एक अच्छा टेस्ट आए। ये frankie masala जब डाल के हम ये वेजिटेबल बनाते हैं तो बिल्कुल रोल में आपको मार्केट वाला टेस्ट आएगा। तो आप एक बार इस तरह से ज़रूर बनाएं। और इसे मैं ढक के लगभग दो मिनट तक पका लूँगी।
दो मिनट हो गए हैं फ्रेंड, सब्जी हमारी यहाँ पे पक के तैयार है वेजिटेबल रोल के लिए। तो हमें इसी तरह से सब्जी यहाँ पे पका के तैयार करनी है। अगर आप थोड़ी नॉर्मल सब्जी और कम पकाना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद से इसे थोड़ा देर कम पका लें। अब लास्ट में हम इसमें डाल देंगे एक बड़ी चम्मच के करीब टमाटो सॉस। टमाटो सॉस आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। यहाँ पे आप शेजवान सॉस भी डाल सकते हैं जिन लोग को तीखा ज़्यादा पसंद है। हमारे घर में छोटे बच्चे हैं तो मैं यहाँ पे टमाटो सॉस डालूँगी। अब हमारी यहाँ पे वेजिटेबल बिल्कुल तैयार है, इसे हम रख देते हैं उतार के और चलिए अब हम रोल बनाते हैं। आटा भी हमारा यहाँ पे सेट हो गया, स्टफिंग भी तैयार है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ी सी सूखी मैदा ले ली है। एक बार आटे को हम इस तरह से मैश कर लेंगे और जिस तरह से आप रोटी बनाते हैं उसी तरह से हमें इसके रोल बनाने हैं। तो मैं एक रोटी के आकार की यहाँ पे लोई ले लूँगी और उसे हाथों में हमें इस तरह से थोड़ा सा रोल रोल कर देना है। सूखी मैदा में इसे हमें डस्ट करते हुए इसकी एक रोटी जैसी पतली रोटी बेलनी है। रोल आप जितने ज़्यादा पतले बनाएंगे उतनी ज़्यादा बनने के बाद टेस्टी लगेंगे। तो मैं यहाँ पे पतली रोटी बेल के तैयार कर लूँगी। और सबसे ख़ास बात यह है इस रोल की, आप एक बार में आठ से दस रोटियाँ बेल लीजिए और उसे अध कच्ची थोड़ी सी हम नॉर्मल सेक के रख सकते हैं। जब आपके घर में आप खाना हो तब इसको गर्मा गर्म आप पकाएंगे और खाएंगे। मैं आपको बताती हूँ आगे। तो देखिए मैं इस तरह से एक रोटी यहाँ पे बना के तैयार कर रही हूँ। थोड़ी बड़ी साइज़ की रोटी बना रहे हैं और इसे मैंने इतना पतला बनाया है। तो अब इसे मैं आपको सेक के बताती हूँ कि किस तरह से सेकना है। गैस पे मैंने एक तवा रख दिया है गर्म होने के लिए। आप कोई भी नॉनस्टिक तवा हो अगर वो लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, रोटी एकदम जलेगी नहीं। तो आप इस तरह से रोटी को पकाएं। गैस का फ्लेम यहाँ पे तेज़ है। एक साइड से हमारी रोटी यहाँ पे सिक गई है, इसे मैं पलट दूंगी। ये देखिए इस तरह से हमें रोटी सेक लेनी है दोनों साइड से एकदम हल्की हल्की, ना ही ज़्यादा। अब हम इसे उतार के एक प्लेट में रख देना है। इसी तरह से आप सारी रोटियाँ सेक सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो रोटी सेकी है। अब चलिए इसे फाइनली कैसे तैयार करना है, वापस उसी रोटी को तवे पे लेंगे। हम यहाँ पे रिफाइंड तेल लगा देंगे। इस रोल को बनाने के लिए आप रिफाइंड तेल का यूज़ करें, घी में ना बनाएं, घी से इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है। तो दोनों साइड से हम देखिए इस तरह से घी लगा के जैसे पराठे सेकते हैं वैसे सेक लेंगे। तो आप एक बार में आठ से दस रोटियां इस तरह से बना लें और जब आपको खाना हो इस तरह से रिफाइंड तेल लगा के रोटी पका लें और स्टफिंग बन भर के तैयार कर लें। तो देखिए मैंने यहाँ पे रोल के लिए रोटी सेक के एकदम तैयार कर ली है।
और आप देख सकते हैं दोनों साइड से रोटी एकदम अच्छी सिकी है, कहीं से भी चित्ती नहीं लगी है। और ये वाला प्रोसेस बहुत ही आसान है फ्रेंड, एक बार में आप जितनी ज़्यादा रोटी बना सकते हैं आप बना लें। अब चलिए इसे मैं निकाल देती हूँ और इसे मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। दूसरी रोटी भी मैं इसी तरह से सेक लूँगी। रोल बनाने के लिए हमने यहाँ पे प्लेट में एक रोटी को रख लिया है और एक प्याज को इस तरह से लंबा लंबा चॉप कर लिया है। इसके ऊपर से मैं डालूंगी थोड़ा सा टमाटो सॉस। अगर आप चाहें तो इसमें शेजवान चटनी या रेड चिली सॉस भी लगा सकते हैं। और इसे हम पूरी रोटी पे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। अब जो हमने वेजिटेबल रोल के लिए वेजिटेबल तैयार की थी उसे हम इस तरह से थोड़ा सा साइड में अच्छे से फिल करेंगे। और इसे हमें वेजिटेबल थोड़ी ज़्यादा लेनी है क्योंकि रोल में थोड़ी ज़्यादा वेजिटेबल रहेगी, जब आप खाओगे तभी इसका जो टेस्ट है बहुत अच्छा आएगा। इसके ऊपर से जो हमने बारीक इस तरह से लंबे लंबे लच्छेदार प्याज को काटा है उसे डाल देंगे और इसे इस तरह से हम फोल्ड कर देंगे। तो ये देखिए टेस्टी हेल्दी वेजिटेबल रोल हमारा यहाँ पे बिल्कुल बनके तैयार है। आप इसे टमाटो सॉस के साथ, शेजवान चटनी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो इसी तरह से मैं दूसरा रोल भी बना लूँगी। वेजिटेबल आप अच्छे से भरिए और प्याज लगाइए। आप चाहे तो इसमें कैप्सिकम वगैरह भी लगा सकते हैं। तो बन के तैयार है यम्मी यम्मी से वेजिटेबल रोल। आ रहा है ना फ्रेंड मुंह में पानी। और ये रोल इतने ज़्यादा टेस्टी लगेंगे कि आप इसे कभी भी शाम को स्नैक्स में या डिनर में या लंच में जब भी कुछ आपका अच्छा सा खाने का मन करे तो आप इसे बना के झटपट खा सकते हैं। ये बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आएंगे। तो फ्रेंड आपको मेरी ये रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तब तक के लिए बाय बाय।